नमस्ते दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ ऐसे स्नैक्स की रेसिपी। इसे आप अगर देखेंगे ना, आप ज़रूर बनाएँगे। इसको आप सुबह शाम चाय के साथ बहुत ही अच्छे से इंजॉय कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी और एकदम कम तेल में बनने वाला ये नमकीन मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं। वीडियो को अंत तक देखिएगा। वीडियो पसंद आएगा तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा दीजिएगा। तो मैंने यहाँ नमक ले लिया है और नमक को अच्छे से कढ़ाई मैंने गरम कर दिया है और गैस का फ्लेम फास्ट रखा है। यहाँ मैंने पोहा ले लिया है। अब इसको मैं इसमें डाल दूँगी। इसको अच्छे से मैं स्पेचुला से चलाते हुए अच्छे से भून करके ले लेती हूँ। गैस का फ्लेम फास्ट ही रखना है, स्लो नहीं करना है और नमक एकदम अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए। इसी तरह से इसको भून करके ले लेने का है। तो आप देख सकते हैं ये भून करके अभी हो चुका है। अब मैं इसको एक जालीदार छन्नी है उसमें मैं डाल के बड़े छन्नी में इसको इस तरह से चाल करके ले लूँगी ताकि नमक सारा नीचे आ जाए। गैस गैस मैंने बंद कर दिया है। उसको एक बर्तन में सारा निकाल करके ले लेने का है। यहाँ मैंने लिया है मकाई पोहा। ये महाराष्ट्र में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। ये आपके इधर भी मिलता होगा। अगर आपके इधर ये मिलता होगा तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके इधर ये मिलता है कि नहीं, क्योंकि ये अब तो सब सामान सब जगह मिल जाता है आसानी से, तो ज़रूर आपके इधर ये मिलता होगा। तो आप ज़रूर इसको बताइएगा मुझे कि मिलता है कि नहीं। अब इसको मैं अच्छे से इसको ही भून करके इसी में ले लेती हूँ। इसको भी इस आ, मैं जाली वाले बर्तन में चाल करके ले लेती हूँ। अब मैंने सारा निकाल करके ले लिया है। अब उसी कढ़ाई में मैंने डाल दिया है तीन से चार चम्मच तेल। अब थोड़ा सा मैं ड्राई फ्रूट्स को इसमें आ, हल्का सा रोस्ट करके ले लेती हूँ। अब यहाँ मैंने बादाम लिया था, बादाम को भी मैंने अच्छे से रोस्ट करके ले लिया है। अब मैंने यहाँ लिया था काला वाला किशमिश और जो नॉर्मल किशमिश आता है वो भी मैंने दोनों इसमें एक ही साथ डाल दिया है कि किशमिश डालने से ना बहुत ही टेस्टी लगता है और थोड़ा खट नमकीन और मीठा दोनों टेस्ट आने लगता है। अगर आपको पसंद है तो आप ज़रूर डालें क्योंकि बहुत ही टेस्टी लगता है इसको डालने से। आपके पास जो भी किशमिश रहे आप डाल सकते हैं, जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट्स हो आप डाल सकते हैं। यहाँ मैंने छुहारा लिया था, छुहारे को भी मैंने एकदम छोटा छोटा टुकड़ा करके रखा था, वो भी इसमें अच्छी तरह से रोस्ट करके ले लेती हूँ। एक एक दो दो मिनट तक इसको लगता ही है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, एक एक दो दो मिनट में ये अच्छे से रोस्ट हो जाता है। अब उसी कढ़ाई में डालूँगी एक से दो चम्मच सौंफ और एक से दो चम्मच में डाल दूँगी सरसों और एक से दो चम्मच इसमें डाल दूँगी मैं सफ़ेद तिल और दो से तीन डंडी में डाल दूँगी करी पत्ते का। अच्छे से इसको एकदम क्रंची हो जाना चाहिए। अब आधा चम्मच इसमें बड़े चम्मच से मैं हल्दी पाउडर डाल देती हूँ। अच्छे से एकदम इसको चलाते हुए इस तरह से अच्छे से हल्दी एकदम अच्छे से हो जाना चाहिए। आप इसमें हरे मिर्च को भी डाल सकते हैं। या तो आप लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं, काली मिर्च का भी पाउडर डाल सकते हैं। अब यहाँ जो मैंने मकाई पोहा पोहा को लिया था वो भी डाल देती हूँ और पोहे को भी डाल देती हूँ। दोनों को डाल करके अच्छे से मिला लेती हूँ ताकि अच्छे से जितना मैंने डाला है सामान अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसमें मैं जो ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करके रखा था सारा डाल देती हूँ। इसमें किशमिश डाल दूँगी, बादाम डाल दूँगी और छुहारे को भी डाल दूँगी। सब अच्छे से डालने के बाद अच्छे से इसको मिला करके ले लेने का है। यहाँ मैंने आधा चम्मच चाट मसाला लिया था वो भी डाल देती हूँ। अब इसमें मैं नॉर्मल नमक नहीं डालूँगी क्योंकि इस, ये नमक में ही भूनी हूँ मैं तो इसमें पहले से ये नमकीन हो चुका है। इसमें नमक डालने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो ज़्यादा ये नमक इसमें हो जाएगा। तो आप पहले डालने से पहले टेस्ट कर लें क्योंकि मैंने नॉर्मल नमक नहीं डाला है, ये मैंने बस चाट मसाला ही डाला है इसमें। अब इसको अच्छे से मिला करके ले लेने का है ताकि अच्छे से सारा सामान मिक्स हो जाए और चाट मसाला भी अच्छे से मिक्स हो जाए। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, एकदम मेरा नमकीन बनके एकदम अच्छे से तैयार हो गया है। इसको एक बर्तन में मैं निकाल करके ले लेती हूँ ठंडा होने के लिए। तो इसी तरह से सारा बना करके मैंने ले लिया है। अब इसके ऊपर से मैं थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डाल देती हूँ। आप पहले भी डाल सकते हैं, आ, मैं थोड़ा भूल गई थी तो मैं अभी अभी डाल रही हूँ। थोड़ा इसको मिला करके ले लेती हूँ। आप इसमें लाल मिर्च या हरा मिर्च कुछ भी तड़के में डाल सकते हैं। लाल मिर्च भी तड़के के समय ही डाल सकते हैं, काली मिर्च भी डाल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना एक क्रंची बना हुआ है। बिना कम तेल में एकदम मैंने इसको बना करके रेडी किया है। इसमें बस तीन से चार चम्मच तेल लगा है। जिसको कम तेल खाना पसंद है तो ये नमकीन ज़रूर ट्राई कर सकता है। तो आप ज़रूर इस नमकीन को ट्राई करिएगा फ्रेंड्स। और मेरी आज की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप लोग कमेंट करते हैं तो मुझे मोटिवेशन मिलता है, तो आप लोग ज़रूर कमेंट कर कर दिया करिए फ्रेंड्स। आप लोग ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मैंने यहाँ ले लिया है एयर टाइट कंटेनर, जिसमें मैं सारा ठंडा होने के बाद भर के रख दे रही हूँ। इसको आप एक से दो महीने तक स्टोर करके भी रख सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। एक एक से दो महीने से ज़्यादा भी रख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरह मैंने सारा इसमें भर के ले लिया है। तो आप भी ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स। और ये रेसिपी मेरी अपनी फैमिली या फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर करिएगा। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं।
मेरी आईडी का नाम Lc OfficialCooking है। आ, तो वीडियो पसंद आएगा फ्रेंड्स तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करिएगा और बेल आइकन के बटन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि जब मैं नया वीडियो बनाऊँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।